Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade S B. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों आज आपको मैं कुछ टेक्निक सिखाने वाला हूं जो लाइव मार्केट में आपको साथ देंगी, राइट। तो अभी देखो, निफ्टी बैंक हो या निफ्टी फिफ्टी हो, जब मार्केट साइडवेज जाता है, जब मार्केट साइडवेज जाता है तो जब मार्केट के अंदर प्रीमियम डिके हो जाता है, प्रीमियम मेल्ट हो जाता है, राइट। दूसरी बात, इंडेक्स में आप काम भी नहीं कर पाते और स्कैल्प कैसे करना है वो भी समझ में नहीं आता। तो यहाँ पे क्या होता है, बिग रीजन क्या है, वो समझ में नहीं आने के कारण मार्केट में जब साइडवेज मार्केट चलता है तो कर देते हैं लॉस। क्या कर देते हैं? लॉस। अभी उस साइडवेज मार्केट में फिफ्टी मिनट्स भी काम नहीं आता, फाइव मिनट्स ही आपको काम आता है इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए, जो आज मैं आप लोगों को सिखाने भी वाला हूँ, बताने वाला हूँ। और साइडवेज मार्केट में अगर मैं ट्रेड देने की कोशिश करूं तो उसके अंदर मैं ट्रेड दिए तक मिस हो जाएगा, एंड जैसे ही मैं ट्रेड दूंगा मिस हो जाएगा, उसके बाद आप उसके अंदर पोजीशन भी नहीं ले पाओगे। तो that's why मैं जो भी ट्रेड प्रोवाइड करता हूं totally depend upon levels provide करता हूं। अगर ट्रेड मुझे कंप्लीट मिल रहा है, अगर इनकम्प्लीट ट्रेड मिल रहा है, मार्केट साइड वैसा है, तो उस दिन मैं ट्रेड प्रोवाइड नहीं करता हूं, चाहे वो स्टॉक ऑप्शन हो, किसमें भी हो, मैं ट्रेड प्रोवाइड नहीं करता हूं दोस्तों। तो चलिए अब साइडवेज मार्केट में पर्सनल ट्रेड कैसे लें मैं आपको सिखाऊंगा। अभी देखो, ये तो हो गया Bank Nifty का पांच मिनट का इंट्राडे कैंडल चार्ट, राइट। अभी इस पांच मिनट के इंट्राडे कैंडल चार्ट के अंदर हम लोग को पोजीशन कैसे पकड़नी है दोस्तों। ये आपको जो कलर दिख रहा है, ये वाला ब्लू कलर एंड ये वाला ऑरेंज कलर, ये लाइंस दिख रही हैं, इसको बोलते हैं लीनियर रिग्रेशन, जिधर मैं आपको ऑलरेडी इसके ऊपर एनालिसिस वीडियो प्रोवाइड कर चुका हूं। दूसरा, यहाँ पे जो आप रेड कलर की लाइंस देख रहे हैं, डॉट्स, ब्लैक कलर के डॉट्स देख रहे हैं, ये है हमारा ऑटो सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस। जिसको सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस ड्रॉ करने नहीं आता, मैं उन लोगों के लिए बोल रहा हूं दोस्तों, राइट। अभी जो मार्केट में बिगिनर है, अगर आप पंद्रह मिनट का भी देख लो आपको पोजीशन सेम बनेगा, अगर आप पांच मिनट का भी देख लो तो पोजीशन थोड़ा डिफरेंट रहेगा पांच मिनट के हिसाब से, राइट। अभी यहाँ पे देखो, कभी भी ये जो वाला सपोर्ट हमारा रेसिस्टेंस लेवल है, जब रेसिस्टेंस लेवल ब्रेक नहीं होता है, रेसिस्टेंस लेवल ब्रेक नहीं होते हुए, रेसिस्टेंस लेवल ब्रेक नहीं होते हुए हमारे लीनियर रिग्रेशन के नीचे ये वाला दिख रहा है लेवल, इसके नीचे एक दूसरा कैंडल ओपन कर रहा है, तो आपको प्रेशर ऑन सेलिंग देखने को मिलेगा। ये मैं पांच मिनट की कैंडल चार्ट की बात कर रहा हूं। अगर हमें रेसिस्टेंस पे सपोर्ट लेता हुआ कैंडल ऊपर क्लोजिंग देता हुआ दिखा तो हमारे नेक्स्ट सपोर्ट लेवल्स तक इमीडिएट टारगेट चला जाएगा। अभी भाई टारगेट लगाने में भी पब्लिक गलती क्या करती है, मैं आपको आसानी से समझाता हूँ। टारगेट लगाने में पब्लिक गलती ये करती है कि वो लोग इमेजिन करते हैं भाई अभी देखो मैं दो सौ दस पे लिया हूँ, दो सौ चालीस पे ही बेचूंगा। वो दो सौ पैंतीस जाता है नहीं बेचता है, दो सौ अड़तीस भी जाता है नहीं बेचता है, पर वो दो सौ चालीस के लिए बैठा रहता है जिधर मार्केट रिट्रेस कर जाता है। तो उसी तरीके से अभी अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो पोजीशन आपको अपने लीनियर रिग्रेशन के लेवल तक जाके रिट्रेस किया, यानी हमारे लेवल्स के हिसाब से तो हमारे लेवल्स के अकॉर्डिंग के हिसाब से तो देखेंगे तो हम लोगों को प्रेशर ऑन बाइंग देखने को मिला at the end of the day, वो भी अपने सपोर्टिंग लेवल्स पे, राइट। ये हो गया स्कैल्पिंग कैसे करना है उसके ऊपर आपका एक छोटा सा session. For an example linear regression का मिड लाइन होता है, मिड लाइन के ऊपर अपर ट्रेंड चलता है, मिड लाइन के नीचे डाउन ट्रेंड चलता है। अगर डाउन ट्रेंड में भी अगर आपको रिट्रेसमेंट चाहिए तो आप लोगों के साथ पास रहेगा सपोर्ट लेवल। दोस्तों अभी कल के लाइव मार्केट में क्या होगा, हम लोग अभी यहाँ पे एनालिसिस करेंगे। अभी अगर आप देखोगे तो आज के सेशन, आज के लाइव मार्केट के सेशन में ये ब्रेकडाउन हो गया, यहाँ पे ब्रेकआउट हो गया, यहाँ पे दूसरा ब्रेकआउट हो गया, एंड इंडेक्स में हमें एक फाइनल ब्रेकडाउन लेवल देखने को मिल रहा है, वो ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे है। अभी इस ब्रेकडाउन लेवल के हिसाब से हम लोगों को एनालिसिस करके काम करना है। अगर कल की सुबह हम लोगों को प्रेशर ऑन बाइंग के हिसाब में, प्रेशर ऑन ट्रेड के हिसाब में लेवल्स बनते हुए दिखे तो लेवल का ओपनिंग इसके ऊपर होना चाहिए, लेवल का क्लोजिंग जो होना चाहिए वो इसके नीचे ही होना चाहिए, तो ही ट्रेड बनेगा, वरना ट्रेड नहीं बनेगा। अगर कल गैप अप करके रिट्रेस कर रहा है तो भी इसी लेवल्स के साथ में इसे रिट्रेस करना चाहिए, तो प्रेशर ऑन सेलिंग हमें देखने को मिलेगा।